दूस्तों अगर आपको thumbnail बनाना नहीं आता है इस वीडियो के आंदर मैं आप लोगो step by step दिखाने वाला हूँ आपके mobile phone से कैसे आप एक professional thumbnail बनाऊगे बहुत सरा लोगों को thumbnail बनाना नहीं आता है जिसके वाया से thumbnail यहां पर बेकार होता है और उनके वीडियो पर काफी यहां पर कम भीउस आता है उनके वीडियो पर लोग क्लिक ही नहीं करता है जिसके वाया से उनका जो impression click through rate है वो काफी यहां पर कम रहता है 2%, 3%, 4% जिसके वाय जो यहां पर matter करता है आपका वीडियो का thumbnail इसलिए इस वीडियो के अंदर में आप लोगो step by step दिखाने वाला हूं आपके mobile phone से कैसे आप आप एक professional thumbnail बनाओगे और देखिने के बाद easily आप बना सकते हो वीडियो का एक भी पार्ट किप मत करना अगर आप एक भी पार्ट कर दोगे तो आप बढ़िया thumbnail नहीं बना पाओगे तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं उससे पहले अभी तेक मेरा YouTube चैनल को सब्सक्रा आप एक चीज़ बोलना चाहूंगा जो भी मैं thumbnail बनाकर आप लोगों दिखाने वाला हूं वह आप किसी भी चैनल पर यहां पर आप अच्छा दिखेगा तो वीडियो को एंड तक यहां पर आप देख सकते हो सबसे पहले मैं न्यू टेक्स्ट को यहां पर डिलिट करते हैं करता हूं डिलिट करने के बाद यहां पर क्लिक करता हूं तो क्लिक करता हूं क्लिक करने के बाद आपको यहां पर देगेनों को मिलेगा इमेज साइज इसके उपर क्लिक करना है इमेज साइज के उपर क्लिक करने के बाद यहां पर आपको देगेनों को मिलेगा यूट्यू फोटो भी यहां पर आप एड़ कर सकते हो ठीक है तो मैं कलर की उपर क्लिक करता हूं क्लिक करने के बाद उपर आपको यह सारा नॉर्माल कलर आपको यहां पर देगीनों को मिलेगा तो क्लिक करना है ग्रेडियंट कलर सबसे पहले मैं क्लिक करता हूं प्लास की उपर प्लास क के उपर क्लिक करने के बाद आपके color set करने तो मैं यह वाला color यहां पर set करने वाला हूं कि उसके बाद okay करता हूं okay करने के बाद इसको select करता हूं color के उपर click करता हूं थोड़ा सा मैं black कर देता हूं कुछ इस तरीके से करने के बाद मैं okay कर देता हूं फिर से ओके कर देता हूं के करने के बाद यहां पर थोड़ा सा यहां पर ग्रेडियंट कलर यहां पर आ चुका है उसके बाद आपको जो काम करना है यहां पर एक option देगेनों को मिलेगा तो आपको इस option के उपर क्लिक करने के बाद आपको एक option देगेनों को मिलेगा यहां पर कर देता हूं को इसपोट था लिए पर करने केपा इसको बड़ा कर दीजेकर करने के बाद यहां पर आपका इमेज यहां पर अप exception को मिले उसको त्यों आप साथ बगार यह सरा चीज भी यहां पर आपको में सब से भी शिखा कर सकती हो watery कर देता हूं तो मैं यह पर यहां पर सिलेट किया उसके बाद मैं यहां पर क्या करता हूं यहां पर सेट कर देता हूं सेट करने के बाद मेरा फोटो यहां पर मैं एड़ करके आप लोगो दिखा देता हूं तो मैं क्लिक करता हूं फॉर्म गैलरी गैलरी से एक फोटो में एड़ कर लेता हूं तो भाई मैंने इस फोटो को यहां पर एड़ करने वाला है तो आपने सबसे तो बिवर सबकते इसमंद में इस पोड़े इसकुश तरीके से तो आपको भी यहां पर सेट कर कर देता ने कर दो एक आप सेट आप यहां पर देख सक्ते हो देन आपको जो काम करना अगर कोई फोटो हूं करना चाहती है बना रहा है यहां पर सबसे पर चाहँ है सबसे में गया करना है करने के बाद मैं 30 कर देता हूं और इसको भी मैं यहां पर 30 कर देता हूं ठीक है 30 करने के बाद 30 करने के बाद आपको क्या करना है आपको यह पर आपको यहां पर का रता है आप क्या धर्या ऑपके करने के बाद कॉपि करने के बाद कुछ सब्सक्राइब कर देता हूं फिर से को इसको pack को मैं देने वाला हूं यहा पर वाइच टोक लैड कर देता हूं रैट क्लिक करने के बाद नीचे ड्रैग करके नीचे कर देता हूं ठीक है और यह पर मैं लिखने वाला हूं जो अपनी चक्व simplemente बनाना सीधो antib κα complac audio जो को मैं का एड करता हूँ पर तो यहाँ पर अभिट लिए तो यहाँ पर पम तो मैं एक यहां पर फॉंट यहां पर यूज कर लेता हूं और आपको जो काम करने तोड़ा सा ड्रेग करके बढ़ा कर देना है और यहां पर थम्नेल का भी यहां पर जो फॉंट है उसको भी चेंज कर देता हूं यह वाला यहां पर सिलेट करता हूं और यहां पर कलर देने वाला हूं यहां पर क्लिक करता हूं और यहां पर प्लास को पर क्लिक करता हूं यहां पर में रेट कला सिलेट करने वाला हूं ठीक है वाइट की उपर रेट काफी बढ लग रहा है और यहां पर कट चुका है सबसे पहले आपको जो काम करना यहां पर एक option देगे नों को मिलेगा पेडिंग तो आपको इसके उपर क्लिक करके थोड़ा सा बढ़ा देना है ठीक है तो मैंने यहां पर 3-3 कर दिया और कुछ इस तरीके से मैं यहां पर एड करने वा आपको एंड की मैं लगने वाला ओन लंगर मैं बढ़ना सीखे तो मैं टेश्ट एड करता हूं और यहांपर लिख देता हूं तो थोड़ा से इसको मैं यहां पर मार्च कर देता हूं मार्च करने के बाद थोड़ा से अजस्ट करने वाला हूं तो मैं यहां पर चारों को यहां पर मार्च करने वाला हूं यह हो चुका है मार्च मार्च करने के बाद थोड़ा से छोटा करने वाला हूं और इस तरह की सेट कर राइन आपको काम करने के बाद यहां पर बड़ाने वाला हुग सेंहें किसे मतलब कर सकते माइनस कर सकती हो तो करने के बाद बढ़िया यहाँ आप लग रहा है इस तरह का जो काम करना माइप पीछे और यहां पर आप सेढ़ लगा सकते उसके लिए और एक इमेज आपको डाउनलोड करने जिसका लिंक आपको description box पर देगेने को मिल जागा तो मैं यहां पर add कर लेता हूं तो इस तरह का जो image आपको Google पर देगेने को मिल जागा इजी लिए आप डाउनलोड कर सकती हो तो सबसे पहले में color को यहां पर change आ रहा है तो भाई लोग कुछ इस तारीके से आप thumbnail बना सकते हो थामनल बनाने के बाद thumbnail को save करने के लिए अपको मिलेगा तो मैं select करता हूं and आपको यहां पर काम करना है save to gallery option को पर क्लिक करने के बाद आपका इमेज यहां पर गलारी के अंदर सेव हो जाएगा और इजी लिगाइस आपके वीडियो पर इस थामनेल को यूज कर सकते हो तो भाई लोग यह वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके मेरे को जुरू बतना अगर आपको यह वीडियो हेलफू लाइक कर देना मिलते हैं नेकिसे वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई टेक क्यार